गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. जहां तक CONSTIPATION का सवाल है या कब्जियत की सवाल है, इससे वेरी वेरी कॉमन प्रॉब्लम। जो CONSTIPATION वो हमेशा दो कैटेगरी में आता है जो आपको समझने की जरूरत है। या तो CONSTIPATION किसी डिजीज का हिस्सा होगा, जैसे आंत में मान लीजिए रुकावट है, आंत कहीं सिकुड़ गई है, आंत कहीं टेढ़ी हो गई है, आंत आपस में चिपक गई है, उसके चलते CONSTIPATION हो सकता है। ये मेडिकल प्रॉब्लम है एंड इसको मेडिकली ट्रीट होने की जरूरत है। अगर ये सब कुछ नहीं है, इसका मतलब यह है कि जो CONSTIPATION है वो आपकी हैबिट्स का हिस्सा है, आपकी लाइफस्टाइल का हिस्सा है या आपका डाइट का हिस्सा है कि इसमें आप कुछ चीजें खाते हैं जो आपको नहीं खानी चाहिए जिसके चलते CONSTIPATION हो रहा है, या कुछ चीजें आपको खानी चाहिए जो आप नहीं खाते हैं जिसके चलते CONSTIPATION हो रहा है। आज हम उन बारह आई मीन food आइटम्स के बारे में बात करेंगे जो आपको CONSTIPATION से छुटकारा दिलाने की कोशिश करते हैं या पॉसिबल है उनके चलते आपका जो CONSTIPATION है वो खत्म हो जाए। इसलिए इस वीडियो को ध्यान से देखें एंड लास्ट तक देखें। देखिए, सबसे पहले आती हैं बीन्स। जब बीन्स की हम बात करते हैं तो बीन्स को आपको बहुत ध्यान से देखने की जरूरत है। अगर हम एक कप बीन की बात करें, एक कप हम राजमा की बात करें अगर, तो इसमें 10 ग्राम फाइबर होता है। 10 grams, that's a very very heavy amount. और हमें टोटल जो फाइबर चाहिए 24 घंटे में वो चाहिए 35 ग्राम्स। तो इसका मतलब यह है कि अगर आप बीन्स यूज करते हैं तो आपको फाइबर काफी अच्छी मात्रा में मिलता है। इतना फाइबर शायद किसी और दूसरे food आइटम्स में आपको नहीं मिलता है। ये जो फाइबर है ये दोनों तरह का होता है, इसमें इनसॉल्युबल फाइबर भी होता है, सॉल्युबल फाइबर भी होता है। तो दोनों के दोनों जो फाइबर हैं ये मिला के आपके CONSTIPATION से आपको रिलीफ कराते हैं, ये आपके ब्लड शुगर को बेटर कंट्रोल करते हैं, ये आपके कोलेस्ट्रॉल के लेवल को नीचे करके रखते हैं। इसलिए beans is a very smart choice. जहां तक बीन्स का सवाल है, ये आपकी इंटेस्टाइन की जो स्पीड है उसको ऑप्टिमाइज करते हैं एंड CONSTIPATION से आपको छुटकारा दिलाते हैं। जहां तक बीन्स का सवाल है, आप उनको सैलेड्स के रूप में ले सकते हैं, आप उनका सूप बना के ले सकते हैं, एज पार्ट ऑफ वेजिटेबल ले सकते हैं, बट बीन्स आपको यूटिलाइज करना चाहिए। नाउ जब हम बीन्स की बात करते हैं तो बीन्स बहुत सारी अवेलेबल हैं, कुछ इंडिया में अवेलेबल हैं, कुछ इंडिया में नहीं अवेलेबल हैं, बट वर्ल्ड ओवर अगर हम बीन्स को ध्यान से देखें तो बीन्स बहुत सारे फॉर्म्स में यूज की जाती हैं। Number one is the kidney bean जो हम यूज करते हैं, ये राजमा के नाम से जानी जाती है और हम बहुत ठीक मात्रा में इसको यूटिलाइज करते हैं, particularly in northern part of the India. Now the second one is the black eyed peas जो हम लोबिया के नाम से जानते हैं, ये भी नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया में ठीक मात्रा में यूज की जा सकती जाती है। इसका मतलब यह है कि बीन्स को आपको ठीक यूटिलाइज करना चाहिए क्योंकि इंडिया में भी ये काफी ठीक मात्रा में अवेलेबल है। द नेक्स्ट वंस जो अलग-अलग पार्ट ऑफ द वर्ल्ड में अवेलेबल हैं, they are pinto beans, they are garbanzo beans and they are lima beans. इन ये जितने भी बीन्स हैं ये वास्तव में वर्ल्ड ओवर अवेलेबल हैं, because world have become such a great market कि कहीं भी कोई भी चीज अवेलेबल होती है। Now the second one are the fruits. उस फ्रूट की हम जब बात करें उसमें सबसे नंबर वन पर आती है कीवी। साइंटिफिकली जो एक मीडियम साइज के आप कीवी लेते हैं उसमें 2.5 ग्राम ऑफ फाइबर होता है, 2.5 ग्राम फाइबर होता है। इसको समझने की जरूरत है। जो कीवी है उसमें विटामिन्स भरे हुए हैं, उसमें न्यूट्रिएंट्स भरे हुए हैं। It is suppose to be the power house. जहां तक हम ओवरऑल हेल्थ की बात करते हैं, kiwi is one of the very important fruit. और जहां तक इंटेस्टीन का सवाल है उसके लिए kiwi is very important. Kiwi वास्तव में एक बेरी है, जैसे रेस्पबेरी होती है, जैसे आई मीन जो, जो बेरीज होती हैं, तो kiwi basically is a berry. तो जैसे बेरीज के आप पूरे सीड्स खा सकते हैं, ऐसे ही कीवी के जो बीज होते हैं अंदर या आई मीन सीड्स होते हैं, उनको सबको खाया जा सकता है। इनफैक्ट कीवी को वास्तव में आपको छीलने की भी जरूरत नहीं है, इसका जो पील है उसको भी खाया जा सकता है। And it contains lot of fibre. जहां तक स्टडीज का सवाल है, एक स्टडी कंडक्ट हुई थी इन 2013 ऑन एडल्ट्स। ये वास्तव में advanced food and nutrition research centre में आई मीन कंडक्ट की गई थी। एंड what they said was कि अगर आप रेगुलरली कीवी यूटिलाइज करते हैं, आप रेगुलरली कीवी खाते हैं, तो बावल का जो मूवमेंट है या इंटेस्टीन का जो मूवमेंट है वो रेगुलेट होता है, प्रमोट होता है एंड बेटर होता है। ऐसे ही एक स्टडी ताइपे में यानी ताइवान में कंडक्ट की गई थी and what they said was कि अगर आप दो कीवी पर डे यूज करते हैं तो वास्तव में आपका जो बाउल का मूवमेंट है वो मच बेटर हो जाता है। इसलिए कीवी इज द फ्रूट जो आपको यूटिलाइज करना चाहिए। The third one is the sweet potato. जो स्वीट पोटैटो है वास्तव में शकरकंदी के नाम से जाना जाता है। हमारे यहां शकरकंदी खाई तो जाती है but not in very good amount. लेकिन आप इसको ध्यान से देखिए, अगर आप एक मीडियम साइज की शकरकंदी लेते हैं, उसको आप बेक करते हैं या उसको भून लेते हैं, उसमें अप्रॉक्सीमेटली 3.8 ग्राम फाइबर होता है। इसका मतलब पौने चार ग्राम फाइबर होता है इसमें। ये जो फाइबर होता है वास्तव में CONSTIPATION को ठीक करके चलता है। जो स्किन है आई मीन शकरकंदी की या स्वीट पोटैटो की, उसमें फाइबर ठीक मात्रा में होता है। तो साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि आप जब शकरकंदी खाएं तो उसको जो पील करने की जरूरत नहीं है, पील के साथ ही खाएं। जो शकरकंदी है या स्वीट पोटैटो है, वास्तव में इसमें कार्बोहाइड्रेट ठीक मात्रा में होते हैं, इसमें कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट ठीक मात्रा में होते हैं, तो ये वास्तव में आपकी शुगर को बहुत ऊपर लेके नहीं जाते हैं। आप जानते हैं कि शुगर जो स्पाइक करती है वो वास्तव में सिंपल शुगर के चलते होती है, बट जो शकरकंदी है इसमें कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट होते हैं, तो आपकी शुगर को बहुत ज्यादा स्पाइक नहीं करते हैं। लेकिन जब आप शकरकंदी इस्तेमाल करें तो उसमें अननेसेसरी जो है, जैसे बटर डालते हैं, क्रीम डालते हैं, उस करके उसको और टेस्टी बनाने की कोशिश जो करते हैं, उससे पूरे के पूरे बेनिफिट खत्म हो जाते हैं। अगर आप बहुत ज्यादा मात्रा में बटर एंड क्रीम यूटिलाइज करते हैं तो न सिर्फ इसकी कैलोरी वैल्यू बढ़ती है, बल्कि जो फैट के चलते जो CONSTIPATION है वो और प्रमोट हो जाता है।
Now look at the popcorns. ये पॉपकॉर्न है, आप हमेशा ध्यान करके देखिए, जब भी आप मूवी थिएटर में जाते हैं तो इंटरवल हुआ और आपकी हैबिट होती है कि आप जाते हैं, पॉपकॉर्न खरीदते हैं और पॉपकॉर्न खाते हैं। तो popcorn is the one which is very heavy, heavily utilized. जहां तक बच्चे हैं उन्हें पॉपकॉर्न बहुत पसंद होता है। जो पॉपकॉर्न है वो आई मीन मार्केट में भी रेडिली अवेलेबल होता है। जहां तक एयर आई मीन पॉप, पॉपकॉर्न का सवाल है, is a very good choice as far as high fibre snack is concerned. अगर आप इसको ध्यान से देखें, साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि आप 3 कप पॉपकॉर्न लेते हैं, जो एयर आई मीन पॉप, पॉपकॉर्न है उसमें बाई एंड लार्ज 3.5 ग्राम फाइबर होता है। इसका मतलब यह है कि जो फाइबर की अमाउंट है वो काफी ज्यादा है, और इतने ही जो पॉपकॉर्न है उसमें टोटल जो कैलोरीज होती हैं वो होती हैं 100। इसका मतलब है कैलोरी बिल्कुल नीचे की तरफ है, फाइबर ऊपर की तरफ है। तो चूंकि कैलोरी नीचे की तरफ है तो ये आपको वेट गेन नहीं होने देता। तो आप जब पॉपकॉर्न खाते हैं तो आपको फाइबर मिलता है, आपको कैलोरी कम मिलती है, तो वास्तव में वेट गेन की टेंडेंसी नहीं होती है। लेकिन आपको देखने की जरूरत है कि पॉपकॉर्न कई तरह का आता है। वैसा पॉपकॉर्न वास्तव में जो आप मूवी थिएटर में खाते हैं उसमें जो बटर है वो ठीक मात्रा में होता है। अगर जो उस पॉपकॉर्न में बटर ठीक मात्रा में है तो उसकी कैलोरी वैल्यू ऊपर की तरफ जाएगी, कैलोरी ऊपर की तरफ जाएंगी। इसके अलावा जो फैट का जो कंटेंट है वो कभी-कभी CONSTIPATION को प्रमोट करने की ताकत रखता है। तो आपको पॉपकॉर्न यूटिलाइज करना चाहिए, आपको एयर पॉप, पॉप, पॉपकॉर्न यूज करना चाहिए, बट आपको ध्यान देने की जरूरत है कि उसमें जो कैलोरी वैल्यू है वो नीचे की रफ-, तरफ रहे, तो अननेसेसरी उसमें जो बटर है वो यूटिलाइज नहीं करना चाहिए। Now the next ones are the nuts and the seeds. जो नट्स एंड सीड्स है उसको आप ध्यान से देखिए, they are very filling food. तो जहां तक वेट आई मीन कंट्रोल करने का सवाल है, नट्स एंड सीड्स को बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है। जहां तक नट्स एंड सीड्स का सवाल है, साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि इनमें जो फाइबर है वो ठूस ठूस के भरा हुआ होता है, काफी मात्रा में फाइबर होता है। जहां तक बादाम या आलमंड्स का सवाल है, पिकन्स का सवाल है, वॉलनट या अखरोट का सवाल है, साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि दूसरे किसी भी नट्स के कंपैरिजन में इन तीनों में जो फाइबर है वो ठीक मात्रा में होता है। जरा इसको ध्यान से देखिए, अगर आप 1 आउंस जो है ना आलमंड को देखें, अगर 1 आउंस आलमंड है तो उसमें ऑलमोस्ट 23 आलमंड के आसपास होते हैं या 23 बादाम होती हैं, इनमें 3.5 ग्राम फाइबर होगा, दैट इज जो है ना आलमंड। अगर हम पिकन्स को ध्यान से देखें, अगर एक औंस पिकन की बात करें तो इसमें अप्रॉक्सीमेटली 19 हाफ जो है पिकन्स होंगे, इसमें अप्रॉक्सीमेटली 2.7 ग्राम फाइबर होता है। ऐसे ही जब हम 1 औंस वॉलनट की बात करते हैं या अखरोट की बात करते हैं तो ये 14 हाफ अखरोट होंगे लगभग, और इसमें 1.9 ग्राम फाइबर होता है। इसका मतलब यह है कि अगर फाइबर की हम बात करें तो जो आलमंड्स हैं यानी बादाम, पीकन्स एंड वॉलनट यानी अखरोट, इनमें जो फाइबर है वो काफी ठीक मात्रा में होता है। ऐसे ही जो सीड्स होते हैं या बहुत सारे जो बीज होते हैं जो हम यूटिलाइज करते हैं, they are very smart choice. वो फिलिंग भी होते हैं, आपका वेट कंट्रोल भी करते हैं, आपको बहुत गुड अमाउंट में मिनरल्स एंड विटामिन्स भी देते हैं और इनमें कुछ ऐसा है कि CONSTIPATION की रिलीफ में काफी आपको हेल्प करते हैं। अगर हम 1 टेबल स्पून फुल ऑफ सीसेम सीड्स या तिल की बात करें, एक टेबल स्पून फुल ऑफ तिल की बात करें, इसमें 11 ग्राम फाइबर होता है। ध्यान से देखिए, इसमें 11 ग्राम फाइबर होता है। द फाइबर की अमाउंट इज वेरी हाई। ऐसे ही अगर हम पंपकिन सीड्स की बात करें या कद्दू के जो बीज हैं इनकी बात करें तो अप्रॉक्सीमेटली एक औंस अगर आप पंपकिन सीड लेते हैं तो उसमें अप्रॉक्सीमेटली 5 ग्राम फाइबर होता है। तो अगर हम सीड्स को देखें तो इनमें जो फाइबर है उसकी अमाउंट काफी ज्यादा है। आप सीड्स को यूटिलाइज करिए, आप सलाद के ऊपर जो है सीड्स को डालिए, वो आपको एडिक्वेट बेनिफिट देते हैं। इसका मतलब यह है कि नट्स एंड सीड्स का जहां तक सवाल है, ये वास्तव में इनका फाइबर ठीक मात्रा में है, इनमें विटामिन्स ठीक अमाउंट में है, इनमें वास्तव में मिनरल्स ठीक अमाउंट में है। द ओनली थिंग इज कि मॉडरेशन इज द की, क्योंकि इसमें कैलोरी भी ठीक होती हैं। अगर आप नट्स एंड सीड्स बहुत ज्यादा मात्रा में लेते हैं तो ये समझिए कि आप कैलोरी इनपुट को भी काफी ऊपर ले जाते हैं। तो जो प्रोपोर्शंस हैं उनको आपको स्मॉल रखने की जरूरत है और उनको जो है ना वास्तव में आप चाहे रॉ यूज करें चाहे रोस्टेड यूज करें, द बेनिफिट इज इक्वल। तो जहां तक CONSTIPATION का सवाल है, अगर आप उसको ध्यान से देखें कि अगर ये मेडिकल कंडीशन नहीं है, अगर ये वास्तव में आपकी लाइफस्टाइल का हिस्सा है, आपकी डाइटरी इनप्रोप्रिएटनेस का हिस्सा है, तो वास्तव में डाइट में कुछ चीजों को अगर आप इंक्लूड करेंगे तो उससे CONSTIPATION में रिलीफ होने में आपको मदद मिलेगी। तो ये कुछ चीजें ऐसी हैं जो वास्तव में आपको CONSTIPATION से अगर रिलीफ चाहिए तो अपनी डाइट में या अपनी लाइफस्टाइल में इंक्लूड करना चाहिए। अगर आप समझते हैं कि CONSTIPATION के इस एंगल को समझने में यह वीडियो आपको हेल्प करता है तो इसको जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.